ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। जय माता रानी दोस्तों, आपके अपने चैनल Dharm Sadhna में आपका बहुत बहुत स्वागत है। माँ भगवती दुर्गा की कृपा आप और आपके पूरे परिवार पर सदा सर्वदा बनी रहे। दोस्तों, प्रत्येक वर्ष आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि के दिन योगिनी एकादशी का व्रत रखा जाता है। इस बार योगिनी एकादशी का व्रत रखा जा रहा है 14 जून 2023 यानी कि बुधवार के दिन, और इस दिन जगत के पालनहार भगवान श्री हरिविष्णु की पूजा आराधना की जाती है। योगिनी एकादशी का व्रत अपने आप में विशेष महत्व रखता है। मान्यता है कि विधि विधान से योगिनी एकादशी का व्रत करने से अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने जितना पुण्य फल प्राप्त होता है। इस व्रत को धारण करने से पाप कर्मों से मुक्ति मिलती है। योगिनी एकादशी का व्रत धारण करने से रोगों से और दोषों से मुक्ति मिल जाती है। और योगिनी एकादशी का व्रत धारण करके विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करने से जीवन में समस्त प्रकार के सुखों की भी प्राप्ति होती है और मरणोपरांत भगवान श्री विष्णु की असीम कृपा से मोक्ष की प्राप्ति होती है, वैकुंठ लोक की प्राप्ति होती है। इसलिए योगिनी एकादशी के व्रत का विशेष महत्व माना गया है। और योगिनी एकादशी की व्रत की कथा सुनने मात्र से हजारों अश्वमेघ यज्ञ के समान पुण्यफल की प्राप्ति होती है। इसलिए अगर आप किसी भी कारणवश व्रत नहीं कर पाते हैं तो भी आपको भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना करके और व्रत की कथा अवश्य सुननी चाहिए और अपनी इच्छा के अनुसार, सामर्थ्य के अनुसार दान भी जरूर देना चाहिए। तो आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ योगिनी एकादशी के शुभ मुहूर्त के बारे में, पारण के शुभ मुहूर्त के बारे में, व्रत की पूजा विधि किस प्रकार से होगी और योगिनी एकादशी व्रत की कथा क्या है। और हाँ, आज के दिन आपको कौन से उपाय करने चाहिए, किस प्रकार से भगवान श्री हरि विष्णु को प्रसन्न करने के लिए हम आज के दिन पूजा कर सकते हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ। तो आज की वीडियो बहुत महत्वपूर्ण है, पूरा ज़रूर देखिए। और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स, आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, क्योंकि यही एकमात्र जरिया है जिनसे मुझे पता चलता है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और आपके लिए ये वीडियो उपयोगी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक तो ज़रूर ही किया करें। इसके साथ ही कमेंट बॉक्स में माता रानी के नाम का जयकारा भी ज़रूर लगाएं, इससे आपको सकारात्मक ऊर्जा की प्राप्ति होती है। और अगर आपका कोई भी सुझाव हो, कोई भी प्रश्न हो या कोई भी विशेष वीडियो देखना चाहते हैं तो इसके लिए भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो भी नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त होगी। तो सबसे पहले बात करते हैं योगिनी एकादशी व्रत के शुभ मुहूर्त के बारे में। तो देखिए, योगिनी एकादशी का व्रत 14 जून 2023 यानी कि बुधवार को रखेंगे। एकादशी तिथि हालांकि प्रारंभ हो जा रही है 13 जून को ही सुबह नौ बजकर उनतीस मिनट पर और समाप्त होगी 14 जून को सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर। लेकिन सूर्योदय कालीन तिथि में ही हमेशा योगिनी एकादशी का व्रत रखा जाता है, तो ऐसे में सूर्योदय कालीन तिथि हमें प्राप्त हो रही है 14 जून 2023 बुधवार को, इसलिए योगिनी एकादशी का व्रत इसी दिन रखा जाएगा।
और द्वादशी तिथि प्रारंभ हो रही है 14 जून 2023 को सुबह आठ बजकर अड़तालीस मिनट पर और द्वादशी तिथि समाप्त होगी 15 जून 2023 को सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट पर। तो ऐसे में पारण का शुभ मुहूर्त आपको कब प्राप्त हो रहा है? देखिए, सबसे पहले हरिवासर की समाप्ति का समय जानते हैं। 14 जून 2023 को दोपहर में दो बजकर चौवालीस मिनट पर हरिवासर समाप्त हो जाएगा। हरिवासर क्या होता है, कई भक्तों के प्रश्न आए हैं। देखिए, द्वादशी तिथि का प्रारंभिक जो एक चौथाई समय होता है उसे हरिवासर कहा जाता है। तो ये लगभग चार से पाँच घंटे का होता है और शास्त्रों के अनुसार हरिवासर के समय में एकादशी व्रत का पारण करना पाप करने के समान माना गया है, इसलिए इस समय में हमेशा ध्यान रखकर व्रत नहीं खोलना चाहिए। तो हरिवासर दोपहर में दो बजकर चौवालीस मिनट पर चौदह जून को ही समाप्त हो जाएगा और पारण का शुभ मुहूर्त आपको प्राप्त हो रहा है गुरुवार के दिन यानी कि पंद्रह जून को सुबह पाँच बजकर बाईस मिनट से सुबह आठ बजकर दस मिनट तक। और हाँ, यहाँ ध्यान रखना है आपको, क्योंकि इस बार जो द्वादशी तिथि का समय है पंद्रह जून को सुबह आठ बजकर बत्तीस मिनट तक ही है। इसके बाद त्रयोदशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी, इसलिए आपको अपना पारण इससे पहले ज़रूर खोल लेना है। मतलब अगर आप आठ बजकर दस मिनट तक नहीं भी खोल पाते हैं तो आठ बजकर तीस मिनट तक अपना व्रत अवश्य खोल लीजिए। और अब बात करते हैं एकादशी की पूजा विधि के बारे में। और हाँ, पूजा विधि के साथ ही मैं आपको उपाय भी शेयर करती रहूंगी, तो पूरी वीडियो को ध्यान से देखिए। देखिए, एकादशी के दिन प्रातःकाल जल्दी उठना चाहिए, ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाइए और भगवान विष्णु का ध्यान करके अपने मन में ये संकल्प लीजिए कि आज आप योगिनी एकादशी का व्रत धारण करेंगे। भगवान से प्रार्थना कर लीजिए। उसके बाद नित्य कर्मों से निवृत्त होकर आपको स्नान करना है। तो देखिए, एकादशी के दिन शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि गंगा इत्यादि नदियों में ही स्नान करना चाहिए। अब संभव नहीं है सबके लिए ऐसा कि गंगा में स्नान कर पाएँ, तो अपने घर में भी गंगा जल मिश्रित जल से स्नान अवश्य कीजिए। आप चाहें तो थोड़े से काले तिल भी डाल सकते हैं। और इसके बाद आपको स्नान करना है। स्नान करने के पश्चात पीले रंग के वस्त्र आज धारण करना बहुत श्रेष्ठ माना जाता है, क्योंकि भगवान श्री हरि विष्णु पीताम्बरधारी हैं, उन्हें भी पीले रंग के ही वस्त्र हम धारण करवाते हैं, इसलिए स्वयं भी अगर पीले रंग के वस्त्र धारण करके पूजा करें तो ये अत्यंत श्रेष्ठ होता है। तो स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित करने के लिए एक तांबे के पात्र में चुटकी भर हल्दी, चुटकी भर रोली और थोड़े से पुष्प डालकर भगवान सूर्यदेव को जल अर्पित कीजिए। इसके बाद अपने घर के मंदिर में आ जाइए। भगवान श्री हरि विष्णु के समक्ष एक शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित कर लीजिए। अपने दाहिने हाथ में जल और पुष्प लेकर और व्रत का संकल्प ले लीजिए कि आज आप योगिनी एकादशी का व्रत धारण करने वाले हैं। भगवान श्री विष्णु से प्रार्थना कर लीजिए कि आपके इस व्रत को पूर्ण होने में आपकी मदद करें, निर्विघ्न आपका व्रत पूर्ण हो जाए, संपूर्ण पूजा का फल आपको प्राप्त हो। व्रत में अगर आपकी कोई विशेष मनोकामना है तो अपनी मनोकामना भी कह सकते हैं। वैसे निष्काम भाव से एकादशी का व्रत धारण करना चाहिए। भगवान श्री विष्णु के सामने संकल्प लेने के बाद आपके हाथ में जो सामग्री है, जैसे जल और पुष्प, वो भगवान श्री विष्णु के चरणों में अर्पित कर दीजिए। इसके बाद आप भगवान श्री विष्णु का अभिषेक करते हैं। शालिग्राम की शिला है, लड्डू गोपाल जी हैं, ठाकुर जी कोई से भी आपके पास है तो आप उनका अभिषेक कर सकते हैं पंचामृत से या फिर कच्चे दूध से। दक्षिणावर्ती शंख में केसर मिश्रित दूध भरकर भगवान श्री हरि विष्णु का अभिषेक करने से मन की कोई भी इच्छा अधूरी नहीं रहती है।
इसलिए अगर आपके पास दक्षिणावर्ती शंख हो तो दूध में केसर मिलाकर आप ये उपाय ज़रूर कर लीजिए। और हाँ, इस प्रकार से आप हर एकादशी पर कर सकते हैं। और भगवान श्री विष्णु का अभिषेक करने के बाद उन्हें पीले वस्त्र अर्पित करें, चंदन से उनका श्रृंगार कीजिए, पीला यज्ञोपवीत भगवान को अर्पित करें, पीले पुष्पों से उनका श्रृंगार करें, पीले पुष्प, लाल पुष्प, सफेद मोगरे के पुष्प भगवान श्री विष्णु को अर्पित कर सकते हैं। दूध से बनी हुई मिठाइयाँ भगवान को अत्यंत प्रिय है, तो आज के दिन भगवान को दूध से बनी हुई कोई भी मिठाई अर्पित कर सकते हैं, चाहे तो खीर बनाकर अर्पित कर सकते हैं, मखाने की खीर, साबूदाने की खीर, क्योंकि चावल आज प्रयोग नहीं किया जाता है तो चावल की खीर नहीं बनाई जाती। और इसके अलावा ऋतु फलों का भोग आप लगा सकते हैं, जो भी इस समय सीजनल फ्रूट्स होते हैं, जैसे कि खरबूज, तरबूज, खीरा, ककड़ी, ये सभी चीज़ें भगवान को भोग में अर्पित की जा सकती हैं। और हाँ, आम का भोग भगवान को अवश्य लगाना चाहिए। तो धूप, दीप, नैवेद्य इत्यादि सभी चीज़ें अर्पित करके विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना कर लीजिए। फिर वहीं बैठकर मंत्रों का जप कीजिए। अपनी इच्छा के अनुसार आप चाहें तो 108 बार भी ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जप कर सकते हैं, या फिर अगर आपके पास समय है तो सुबह भी आप विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर सकते हैं, भगवत गीता का पाठ कर सकते हैं। जो भी आपके पास समय उपलब्ध है उसके अनुसार मंत्रों का जप कर लीजिए। आज के दिन भगवान श्री विष्णु के नाम का मंत्र का स्मरण करने से समस्त प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिलती है। और हाँ, अगर आपके पास तुलसी की माला है तो तुलसी की माला पर भगवान श्री विष्णु के किसी भी मंत्र का जप अगर आप करते हैं तो उसका कोटि गुना फल आपको प्राप्त होता है। और जिस भी मनोकामना को मन में धारण करके तुलसी माला से जप किया जाता है, निश्चित ही आपकी मनोकामना पूर्ण होती है। तो सुबह की पूजा पूर्ण करने के बाद भगवान की आरती कर लीजिए। इसके बाद दिन में आपको व्रत रहना होता है तो व्रत में आप कोई सा भी फल खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं, फलों का रस ले सकते हैं, दूध पी सकते हैं, चाय भी पी सकते हैं। बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि क्या चाय पी सकते हैं। देखिए, वैसे तो नहीं पीना चाहिए चाय इत्यादि, लेकिन अगर आप चाय पीना चाहते हैं तो बिल्कुल पी सकते हैं, कोई इसमें समस्या नहीं है। और हाँ, जल भी पी सकते हैं। तो इस प्रकार से फलाहार और जलाहार के द्वारा आप एकादशी का व्रत धारण करते हैं। शाम के समय फिर से संध्या काल से पहले स्नान इत्यादि कर लीजिए, साफ स्वच्छ वस्त्र धारण कर लीजिए, भगवान श्री हरि विष्णु के सामने शुद्ध घी का एक दीपक प्रज्वलित कर लीजिए और बैठकर मंत्रों का जप कीजिए, भजन कीर्तन कीजिए, भोग इत्यादि अर्पित करके विधि विधान से शाम के समय भी उसी प्रकार से आप पूजा आराधना कर सकते हैं जिस प्रकार से आपने सुबह की है। योगिनी एकादशी की रात्रि में जागरण करने का विशेष महत्व है। रात्रि जागरण करने से समस्त प्रकार की मनोकामनाएं भी पूर्ण होती हैं, क्योंकि समस्त प्रकार के पाप कर्मों से मुक्ति मिल जाती है। और रात्रि जागरण करते हुए हम जो भी भजन कीर्तन करते हैं या मंत्रों का जप करते हैं या भगवान श्री विष्णु के नाम का जप करते हैं, जैसे कि हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, इस मंत्र का बहुत महत्व है, मतलब ये महामंत्र है। तो अगर आप रात्रि जागरण करते हैं, इस मंत्र का अधिक से अधिक जप कीजिए।
और हाँ, एकादशी के दिन भगवान श्री विष्णु के सामने शुद्ध घी का दीपक प्रज्वलित करके अगर आप भगवत गीता का पाठ करते हैं तो आपके पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, पितरों की कृपा आपको प्राप्त हो जाती है, तो समस्त प्रकार की आपकी इच्छाएं पूर्ण हो जाती हैं, भगवान श्री विष्णु की कृपा भी प्राप्त होती है। तो पितृदोष से अगर आप परेशान हैं तो आज के दिन आपको दिन में या रात में किसी भी समय भगवत गीता का पाठ अवश्य करना चाहिए। तो अब जैसे कि बहुत से भक्तों के प्रश्न आते हैं कि कौन से अध्याय का पाठ हमें करना चाहिए। देखिए, एकादशी के दिन तो अगर आप भगवत गीता का मात्र एक श्लोक भी पढ़ लेते हैं ना, तो इसका भी बहुत अधिक फल प्राप्त होता है आपको। तो ऐसे में आप कोई सा भी श्लोक पढ़ सकते हैं, कोई सा भी अध्याय पढ़ सकते हैं, लेकिन विशेष रूप से ग्यारहवें अध्याय का पाठ जरूर करना चाहिए। हो सके तो सातवें अध्याय का भी पाठ कर सकते हैं। सातवें अध्याय का पाठ करने से पितरों की आत्माएं बहुत प्रसन्न होती हैं, इसलिए आप अपनी इच्छा के अनुसार किसी भी अध्याय का पाठ करें, लेकिन ज़रूर आज के दिन आपको भगवत गीता का पाठ करना चाहिए। विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ आप कर सकते हैं। अगर आप कर्ज से घिरे हैं, बंधन से परेशान हैं, जैसे कि किसी भी प्रकार का बंधन, किसी कोर्ट केस में फंसे हैं, मुकदमे में फंसे हैं, तो ऐसे में भगवान के सामने आपको शुद्ध घी का दीपक जलाकर गजेंद्र मोक्ष का पाठ करना चाहिए। पूरे करुणा भाव से, मतलब आर्त भाव से एकदम भगवान को समर्पित होकर अगर आप गजेंद्र मोक्ष का पाठ करते हैं तो आप बंधनों से मुक्ति पा जाते हैं। रोग, ऋण, शत्रु, किसी भी प्रकार का बंधन आपके जीवन में है, आपको हर प्रकार के बंधन से छुटकारा चाहिए तो ये पाठ आपको आज जरूर करना चाहिए। तो एकादशी के दिन विधि विधान से भगवान श्री विष्णु की पूजा आराधना की जाती है और द्वादशी तिथि के दिन शुभ मुहूर्त में अपना व्रत खोला जाता है। तो द्वादशी तिथि के दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान इत्यादि से निवृत्त होकर भगवान सूर्य देव को जल अर्पित कीजिए। उसके बाद अपने घर के मंदिर में भगवान श्री विष्णु की विधि विधान से पूजा कीजिए। फिर शुद्ध और सात्विक भोजन बनाकर भगवान को भोग अर्पित कीजिए। ब्राह्मण को चाहे तो घर बुलाकर भोजन करा सकते हैं, लेकिन अगर ऐसा संभव न हो तो ब्राह्मण के निमित्त भोजन की कच्ची सामग्री निकाल कर रख दीजिए। उसके बाद स्वयं भी शुभ मुहूर्त में अपना व्रत खोल सकते हैं, व्रत का पारण कर सकते हैं। तो ये हैं दशमी से द्वादशी तक के नियम। इन नियमों का पालन प्रत्येक व्रत करने वाले को जरूर करना चाहिए और जो भक्त व्रत नहीं करते हैं उन्हें इसी प्रकार से विधि विधान से पूजा आराधना करके और शुद्ध और सात्विक भोजन करना चाहिए। और अब सुनते हैं समस्त पापों का हरण करने वाली योगिनी एकादशी व्रत की कथा। महाभारत काल की बात है कि एक बार धर्मराज युधिष्ठिर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे त्रिलोकीनाथ, मैंने ज्येष्ठ मास के शुक्ल पक्ष की निर्जला एकादशी की कथा सुनी और अब आप कृपा करके आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी की कथा सुनाइए। इस एकादशी का नाम क्या है? इस एकादशी का महात्म्य क्या है? इस एकादशी में किस भगवान की पूजा आराधना की जाती है? नियम क्या होते हैं इस एकादशी के? सो अब आप मुझे विस्तार पूर्वक बतलाइए। श्री कृष्ण ने कहा, हे पांडुपुत्र, आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी का नाम योगिनी एकादशी है। इस व्रत के प्रभाव से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। यह व्रत इस लोक में भोग तथा परलोक में मुक्ति देने वाला है। हे धर्मराज, यह एकादशी तीनों लोकों में प्रसिद्ध है। इसके व्रत से सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। तुम्हें मैं पुराण में कही हुई एक कथा सुनाता हूँ, सो ध्यानपूर्वक श्रवण करो।
कुबेर नामक एक राजा अलकापुरी नाम की एक नगरी में राज्य करता था। वह शिव भक्त था। उनका हेममाली नामक एक यक्ष सेवक था जो पूजा के लिए फूल लाया करता था। हेममाली की विशालाक्षी नाम की एक अति सुंदर स्त्री थी। एक दिन वह मान सरोवर से पुष्प तो लेकर आया, किंतु कामासक्त होने के कारण पुष्पों को रखकर अपनी स्त्री के साथ रमण करने लगा। इस भोग विलास में दोपहर हो गई। हेममाली की राह देखते देखते जब राजा कुबेर को दोपहर हो गई तो उसने क्रोधपूर्वक अपने सेवकों को आज्ञा दी कि तुम लोग जाकर पता लगाओ कि हेममाली अभी तक पुष्प लेकर क्यों नहीं आया। जब सेवकों ने उसका पता लगा लिया तो राजा के पास जाकर बताया, हे राजन, वह हेममाली अपनी स्त्री के साथ रमण कर रहा है। इस बात को सुनकर राजा कुबेर ने हेममाली को बुलाने की आज्ञा दी। डर से कांपता हुआ हेममाली राजा के सामने उपस्थित हुआ। उसे देखकर कुबेर को अत्यंत क्रोध आया और उसके होंठ फड़फड़ाने लगे। राजा ने कहा, अरे अधम, तूने मेरे परम पूजनीय देवों के भी देव भगवान शिवजी का अपमान किया है। मैं तुझे श्राप देता हूँ कि तू स्त्री के वियोग में तड़पे और मृत्युलोक में जाकर कोढ़ी का जीवन व्यतीत करे। कुबेर के श्राप से वह तत्क्षण स्वर्ग से पृथ्वी पर आ गिरा और कोढ़ी हो गया। उसकी स्त्री भी उससे बिछड़ गई। मृत्युलोक में आकर उसने अनेकों भयंकर कष्ट भोगे, किंतु शिव की कृपा से उसकी बुद्धि मलिन न हुई और उसे पूर्व जन्म की भी सुध रही। अनेकों कष्टों को भोगता हुआ तथा अपने पूर्व जन्म के कुकर्मों को याद करता हुआ वह हिमालय पर्वत की तरफ चल पड़ा। चलते चलते वह मार्कंडेय ऋषि के आश्रम में जा पहुंचा। वह ऋषि अत्यंत वृद्ध और तपस्वी थे। वह दूसरे ब्रह्मा के समान प्रतीत हो रहे थे और उनका वह आश्रम भी ब्रह्मा की सभा के समान ही शोभा दे रहा था। ऋषि को देखकर हेममाली वहां गया और उन्हें प्रणाम करके उनके चरणों में गिर पड़ा। हेममाली को देखकर मार्कंडेय ऋषि ने कहा, तूने कौन से निकृष्ट कर्म किए हैं जिससे तू कोढ़ी हुआ और भयंकर कष्ट भोग रहा है? महर्षि की बात सुनकर हेममाली बोला, हे मुनिश्रेष्ठ, मैं राजा कुबेर का अनुचर था। मेरा नाम हेममाली है। मैं प्रतिदिन मानसरोवर से फूल लाकर शिव पूजा के समय कुबेर को दिया करता था। एक दिन पत्नी के साथ रमण करते हुए मुझे समय का ज्ञान ही नहीं रहा और दोपहर तक पुष्प नहीं पहुंचा सका। तब उन्होंने मुझे श्राप दे दिया कि तू अपनी स्त्री का वियोग और मृत्युलोक में जाकर कोढ़ी बनकर दुख भोग। इस कारण मैं कोढ़ी हो गया हूँ तथा पृथ्वी पर आकर भयंकर कष्ट भोग रहा हूँ। अतः कृपा करके आप कोई ऐसा उपाय बताइए जिससे मेरी मुक्ति हो जाए। तब मार्कंडेय ऋषि ने कहा, हे हेममाली, तूने मेरे सम्मुख सत्य वचन कहे हैं, इसलिए मैं तेरे उद्धार के लिए एक व्रत बतलाता हूँ। यदि तू आषाढ़ मास के कृष्ण पक्ष की योगिनी एकादशी का व्रत करे तो तेरे सभी पाप नष्ट हो जाएंगे। महर्षि के वचन सुनकर हेममाली अति प्रसन्न हुआ और उनके वचनों के अनुसार योगिनी एकादशी का व्रत विधि विधान से करने लगा।
इस व्रत के प्रभाव से अपने पुराने स्वरूप में आ गया और अपनी स्त्री के साथ सुखपूर्वक रहने लगा। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे राजन, इस योगिनी एकादशी की कथा का फल अट्ठासी हजार ब्राह्मणों को भोजन कराने के बराबर है। इसके व्रत से तो सभी पाप ही नष्ट हो जाते हैं और अंत में मोक्ष प्राप्त करके प्राणी स्वर्ग का अधिकारी बनता है। तो प्रेम से बोलिए श्री लक्ष्मी नारायण की जय, एकादशी माता की जय, जय जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।